हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hp constable और patwari के टेस्ट में शामिल होने वाले CANDIDATE के लिए इंपॉर्टेंट मॉक टेस्ट की। देखिए, इस मॉक टेस्ट में हमने मैथ, इंग्लिश, हिंदी और जनरल नॉलेज के इंपॉर्टेंट हंड्रेड क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं। जितने भी CANDIDATE आने वाले समय में इन सभी एग्जाम में APPEAR होने वाले हैं, उन सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक बने रहें। देखिए, सबसे पहले हम बात करने वाले हैं मैथ पोर्शन की। सबसे पहले मैं आपको इन पच्चीस क्वेश्चन का राइट आंसर बताने वाला हूं और उसके बाद इन पच्चीस क्वेश्चन की फुल एक्सप्लेनेशन मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है x प्लस एक बटे टू एक्स प्लस तीन बराबर है तीन बटे एक का हल है। तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी एक बटे दो। प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं का औसत है। तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी पाँच सही एक बटे दो। रैखिक समीकरणों a one x plus b one y plus c one बराबर है जीरो एवं a two x plus b one y plus c two बराबर है जीरो का अद्वितीय हल होगा यदि। तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, ए वन बटे a two does not equal to b one बटे बी टू। पंद्रह से छोटी सभी विषम संख्याओं का योग है। तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी उनचास। चौवन हजार तीन सौ चालीस में पाँच के स्थानीय मान और वास्तविक मान में अंतर है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए उनचास हजार नौ सौ पचानवे। मूल बिंदु के निर्देशांक होते हैं। तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए जीरो कॉमा जीरो। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। पाँच का पचास पैसे अनुपात है। तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी दस अनुपात एक। संख्याओं x और y के गुणनफल में से उनके योग को घटाने पर बीजीय व्यंजक है। तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B x y minus x plus y. A comma पाँच कॉमा नौ कॉमा तेरह कॉमा सतारह कॉमा इक्कीस क्रम में अगली संख्या है। तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। दो पॉइंट पाँच मल्टीप्लाई बाई तीन पॉइंट एक बराबर है। तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी सात पॉइंट सात पॉइंट पाँच। दो बटे आठ का योज्य प्रतिलोम है। तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी माइनस दो बटे आठ। तीस और चालीस के बीच की पूर्ण वर्ग संख्या है। तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी छत्तीस। किसी समबाहुभुज में अधिक से अधिक का बाह्य कोण संभव है। तो देखिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी एक सौ बीस डिग्री।
अष्टभुज के कोणों का योग है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी एक हज़ार अस्सी डिग्री। दो की पावर तीन बराबर है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी आठ। चौहत्तर हजार छह सौ दो विभाज्य है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए ग्यारह। एक कोमा दो कोमा तीन का महत्व समापवर्तक होगा। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी एक। एक घन में कितने किनारे होते हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी बारह। नीचे लिखे में से कौन सा ऋजु कोण है? देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी कोई नहीं। सैंतीस हजार आठ सौ पचानवे का मान निकटतम हजार में है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी अठतीस हजार। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। साइन 90 डिग्री माइनस थीटा का मान है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी कॉस थीटा। बहुपद दो की घात है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी एक। बहुपद x प्लस टू का शून्यांक है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी माइनस दो। पंद्रह डिग्री का मान है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए एक। एक वृत्त की स्पर्श रेखाओं की संख्या है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी कोई भी नहीं। देखिए अब मैं आपको इन क्वेश्चन की पूरी एक्सप्लेनेशन बताने वाला हूं। क्वेश्चन नंबर एक में पूछा गया था x plus one over two x plus three equal to three over eight का हल है। तो देखिए इस क्वेश्चन में सिंपली हमें x की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो x की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे। तो देखिए क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने पर हमें जो है ये वाली इक्वेशन प्राप्त होती है और इस इक्वेशन को सिंप्लीफाई करने पर हम x की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं और x की वैल्यू है एक बटे दो, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C. Question number second, प्रथम दस प्राकृतिक संख्याओं का औसत है। तो देखिए सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए नेचुरल नंबर या प्राकृतिक संख्याएं क्या है। तो देखिए वन टू थ्री फोर फाइव इस तरह के नंबर जो है नेचुरल नंबर है और ज़ीरो जो है नेचुरल नंबर नहीं है। सिंपली इनका एवरेज निकालने के लिए सबसे पहले हम इन दस पहले नेचुरल नंबर को ऐड करेंगे और उसके बाद इसको जो है दस से डिवाइड करेंगे। इस तरह से हम पहले दस प्राकृतिक संख्याओं का एवरेज निकाल सकते हैं। इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी पाँच सही एक बटे दो। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की।
रैखिक समीकरणों a one x plus b one y plus c one equal to zero एवं a two x plus b two y plus c two equal to zero का अद्वितीय हल होगा यदि। तो देखिए सबसे पहले आपको तीन केस याद रखने हैं। केस वन, अद्वितीय हल एक हल होगा यदि a one over a two does not equal to b one over b two. Case second, अपरिमित हल यानी इनफाइनाइट हल होंगे यदि a one over a two equal to b one over b two equal to c one over c two. Case third, a one over a two equal to b one over b two does not equal to c one over c two. तो देखिए इस केस में कोई भी हल नहीं होगा। और क्वेश्चन में पूछा गया था रैखिक समीकरणों का अद्वितीय हल होगा। देखिए इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option A, a one over a two does not equal to b one over b two. बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार की। पंद्रह से छोटी सभी विषम संख्याओं का योग है। तो देखिए विषम संख्याएं ऑड नंबर है वन थ्री फाइव सेवन। इस क्वेश्चन में सिंपली हम पंद्रह से पहले सभी ऑड नंबर को ऐड करेंगे, इसलिए क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर है ऑप्शन डी उनचास। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। चौवन हजार तीन सौ चालीस में पाँच के स्थानीय मान और वास्तविक मान में अंतर है। तो देखिए सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि स्थानीय मान हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं। तो देखिए पाँच का स्थानीय मान ज्ञात करने के लिए सबसे पहले हम पाँच लिखेंगे और उसके बाद देखेंगे कि पाँच के आगे कितने नंबर है। तो देखिए यहाँ पर पाँच के आगे चार नंबर है, इसलिए पाँच के आगे हम चार जीरो ऐड करेंगे, इसलिए ये है पाँच का स्थानीय मान। यदि इसी प्रकार से पूछा जाए तीन का स्थानीय मान क्या है, तो सबसे पहले हम तीन लिखेंगे और उसके बाद जो हम देखेंगे कि तीन के आगे कितने नंबर है। तो देखिए तीन के आगे दो नंबर है, इसलिए तीन के आगे हम दो जीरो ऐड करेंगे और ये है तीन का स्थानीय मान। देखिए पाँच का वास्तविक मान पाँच है, इसी प्रकार से तीन का वास्तविक मान तीन है। देखिए अब हम यहाँ पर पाँच के स्थानीय मान से पाँच के वास्तविक मान को माइनस करेंगे और इस तरह से क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर है ऑप्शन ए उनचास हजार नौ सौ पचानवे। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ की। मूल बिंदु के निर्देशांक होते हैं। तो देखिए आपने इस प्रकार से ग्राफ पढ़ा होगा। देखिए ये वाला बिंदु जो है ये मूल बिंदु है और यहाँ पर मूल बिंदु के निर्देशांक जीरो कोमा जीरो होते हैं।
बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। पाँच का पचास पैसे अनुपात है। तो देखिए इस क्वेश्चन में सिंपली सबसे पहले हम पाँच जो कि रुपए की फॉर्म में इसको पैसे में कन्वर्ट करेंगे। एक रुपये में सौ पैसे और पाँच सौ रुपये में पाँच सौ पैसे। और रेशियो मीन्स किसी संख्या को डिवाइड करना, इसलिए हम 500 को जो है पचास से डिवाइड करेंगे और इनको डिवाइड करने पर हमें दस रेशियो एक प्राप्त होता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर है ऑप्शन डी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ की। संख्याओं x और y के गुणनखंड में से उनके योग को घटाने पर विजयी व्यंजक है। तो देखिए x और y का गुणनखंड है एक्स वाई और इनका योगफल है x प्लस वाई। तो देखिए इनके गुणनखंड से इनके योगफल को घटाने पर हमें ये वाली क्वेश्चन प्राप्त होती है, इसलिए क्वेश्चन नंबर एट्थ का राइट आंसर है ऑप्शन बी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की। एक पाँच नौ तेरह सतारह इक्कीस क्रम में अगली संख्या है। तो देखिए इस क्रम में अगली संख्या है पच्चीस, क्योंकि यहाँ पर जो है प्रत्येक संख्याओं के बीच चार का डिफरेंस है, इसलिए क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर है ऑप्शन सी पच्चीस। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टेन में सिंपली आपको 2.5 और 3.1 को मल्टीप्लाई करना है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की। दो बटे आठ का योज्य प्रतिलोम एडिटिव इनवर्स है। तो देखिए दो बटे आठ का एडिटिव इनवर्स है माइनस दो बटे आठ, इसलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर है ऑप्शन सी। यदि यहाँ पर पूछा जाता माइनस दो बटे आठ का एडिटिव इनवर्स, तो उस केस में इसका एडिटिव इनवर्स होता दो बटे आठ। यदि हम सिंपल शब्दों में कहें किसी पॉजिटिव संख्या का एडिटिव इनवर्स माइनस रहेगा और किसी नेगेटिव संख्या का एडिटिव इनवर्स पॉजिटिव रहेगा। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तीस और चालीस के बीच की पूर्ण वर्ग संख्या है। तो देखिए सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए पूर्ण वर्ग संख्या या फिर कंप्लीट स्क्वायर नंबर क्या है। तो देखिए पाँच मल्टीप्लाई बाई पाँच पच्चीस, तीन मल्टीप्लाई बाई तीन नौ और चार मल्टीप्लाई बाई चार सोलह, छः मल्टीप्लाई बाई छः बराबर है छत्तीस। देखिए इस तरह के नंबर जो है कंप्लीट स्क्वायर नंबर है, इसलिए तीस और चालीस के बीच कंप्लीट स्क्वायर नंबर छत्तीस है। यदि यहाँ पर पूछा जाता बीस और तीस के बीच पूर्ण वर्ग संख्या क्या है, तो उस केस में इसका राइट आंसर होता पच्चीस। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की। किसी समबाहुभुज में अधिक से अधिक का बाह्य कोण संभव है। तो देखिए सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए बहुभुज पॉलीगन क्या है। तो देखिए पॉलीगन जो है तीन या तीन से अधिक रेखाओं से बनी एक बंद आकृति है और समबाहुभुज रेगुलर पॉलीगन एक ऐसी आकृति है जिसमें सभी भुजाएं और सभी कोण बराबर हो। देखिए समबाहुभुज में जो है ट्राइंगल के केस में सबसे अधिक एक्सटर्नल एंगल होता है और ये एक्सटर्नल एंगल 120 डिग्री का होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी 120 डिग्री।
अष्टभुज के कोणों का योग है। तो देखिए अष्टभुज में आठ कोण होते हैं और प्रत्येक कोण जो 135 डिग्री का होता है, इसलिए अष्टकोण के आठ कोणों का योग 1080 डिग्री होता है, इसलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह की। दो की शक्ति तीन बराबर है। तो देखिए इस क्वेश्चन में सिंपली हम दो को तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की। चौहत्तर हजार छह सौ दो विभाज्य है। तो देखिए चौहत्तर हजार छह सौ दो ग्यारह से विभाज्य है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सतारह की। एक दो तीन का महत्व समापवर्तक होगा। तो देखिए सबसे पहले हम एक का गुणनखंड ज्ञात करेंगे। एक का गुणनखंड है एक और तीन के गुणनखंड है तीन और एक और दो के गुणनखंड है दो और एक। तो देखिए एक दो और तीन का जो है कॉमन गुणनखंड एक है, इसलिए इसका जो है महत्व समापवर्तक H C F highest common factor एक रहेगा, इसलिए क्वेश्चन नंबर सतारह का राइट आंसर है ऑप्शन डी। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की। एक घन में कितने किनारे होते हैं? तो देखिए एक घन में जो है बारह किनारे होते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की। नीचे लिखे में से कौन सा ऋजु कोण है? तो देखिए ऋजु कोण स्ट्रेट एंगल 180 डिग्री का होता है और न्यून कोण एक्यूट एंगल जीरो से 90 डिग्री के बीच होता है और समकोण राइट एंगल 90 डिग्री का होता है, इसलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस में राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, कोई नहीं। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 20 में आपको सैंतीस हजार आठ सौ पचानवे का निकटतम मान ज्ञात करना है और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी अठतीस हजार। क्वेश्चन नंबर 21 में आपको साइन 90 डिग्री माइनस थीटा का मान ज्ञात करना है और इसका मान है कॉस थीटा। बहुपद दो की घात है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी एक। बहुपद एक्स प्लस टू का शून्यांक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी माइनस दो। पंद्रह डिग्री का मान है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए एक। एक वृत्त की स्पर्श रेखाओं की संख्या है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी कोई नहीं। देखिए अब हम बात करते हैं इंग्लिश पोर्शन की। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 26 और 27 में आपको क्या करना है। In the following for each of capital word four word are listed below, choose the word nearest in meaning to it. तो देखिए क्वेश्चन नंबर 26 में दिया गया है बर्गलर और बर्गलर का हिंदी मीनिंग है सेंधमार और इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option B brigand. Question number 27 में दिया गया है पैट्रॉन और पैट्रॉन का हिंदी मीनिंग है संरक्षक और इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option A supporter.
क्वेश्चन नंबर 28 में आपको क्या करना है, in the following question only one of four alternative is correctly punctuated. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option B, what a terrible fire this is. Question number 29 और 30 में आपको क्या करना है, in the following question four alternative are given for items, choose the one that best express the meaning of a given item. तो देखिए आइटम का हिंदी मीनिंग है मुहावरे, और क्वेश्चन नंबर 29 में दिया गया है हॉब्सन चॉइस। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option C, no alternative, to keep one head on. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option B, to remain calm. Question number 31 to 34 में आपको क्या करना है, choose one suitable article out of four alternative. तो देखिए Guru Granth Sahib is a religious book of Sikh. इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option C, the Guru Granth Sahib is a religious book of Sikh. Each of the winner was given prize. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option A, each of the winner was given a prize. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। The teacher was awarded honorarium for his hard work. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आएगा option B, the teacher was awarded an honorarium for his hard work. Gold is a precious metal. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option A, the gold is a precious metal. देखिए क्वेश्चन नंबर 35 टू 37 में आपको क्या करना है, choose the suitable preposition out of the four alternative. तो देखिए क्वेश्चन नंबर 35 में दिया गया है the people catch the culprit the neck. इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option A, the people catch the culprit by the neck. The prize were distributed the winner. इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option C, the prize were distributed among the winner. The poor children were deprived shelter and food. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option D, the poor children were deprived of shelter and food. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 38 और 39 में आपको क्या करना है, out of four alternative choose the one that can be substituted for given word in the following question. A record of one life written by himself. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option C, autobiography.
lasting only for a day. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी एफेमरल। और क्वेश्चन नंबर 40 और 41 में आपको क्या करना है, select from amongst the four alternative the word that is most nearly opposite in meaning to the word given in a capital letter. Stationary, तो देखिए इसका ऑपोजिट रहेगा ऑप्शन डी मूविंग। फ्रीडम, इसका ऑपोजिट रहेगा ऑप्शन ए कैप्टिविटी। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 42 टू 44 में आपको पैसेज को रीड करके जो है क्वेश्चन का आंसर देना होगा। तो देखिए आप इस वीडियो को पॉज करके ये पैसेज पढ़ सकते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 42 की बात करें तो एजुकेशन इज, इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option B training of head and heart. One can learn much by learn to learn. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option D. The antonym of wisdom is, देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए फॉली, और एंटोनियम मीन्स विलोम शब्द। देखिए क्वेश्चन नंबर 45 टू 48 में आपको क्या करना है, choose the correct meaning of word underline in following sentences. The passenger mourned as the new capital try to meet quay in storm. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए वार्फ। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। As soon as Dinesh quondam girlfriend spotted Reem she burst into a quasi fit of joy. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option B former. After the audition Katrina Kaif gave the director a wink in the most malpret manner. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा option D bold and saucy. Geeta had to remind the twins to be gentle around their grandparents. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी पोलाइट। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 49 और 50 में आपको क्या करना है, choose the correct form of direct indirect narration. He said I shall go as soon as it is possible. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option A he said that he would go as soon as it was possible.
The stranger inquire where I lived. तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C, where do you live asked the stranger. अब हम बात करते हैं हिंदी सेक्शन की। हिंदी के आधुनिक काल का आरंभ माना जाता है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, भारतेंदु युग से। तो का उच्चारण स्थान है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, दंत। गायक का संधि विच्छेद है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, गै जमा अक। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, चौदह सितंबर। निराला का पूरा नाम है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी, सूर्यकांत त्रिपाठी। गागर में सागर भरना मुहावरे का उचित विकल्प चुने। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, बड़ी बात थोड़े शब्द में कहना। भाषा के कितने रूप होते हैं? देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, दो। मानक भाषा का प्रयोग करते हैं। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, शिक्षित लोग। दिगंबर कौन सी संधि है? उचित विकल्प चुने। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, व्यंजन संधि। क्षेत्रीय भाषा को क्या कहते हैं? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, बोली। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। उचित का विपरार्थक शब्द चुनिए। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, अनुचित। अलंकार का पर्यायवाची है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, आभूषण। निम्न कवियों में कौन सा कवि छायावाद से संबंध रखता है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, जयशंकर प्रसाद। सूरदास भक्तिमल की किस धारा के कवि माने जाते हैं? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, सगुण काव्य। हमें तन मन तथा धन से शुद्ध वाक्य लिखें। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, राष्ट्र की रक्षा करनी चाहिए। जिस जगह शब्द व अर्थ दोनों में ही चमत्कार हो वहां कौन सा अलंकार होता है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है उभयालंकार। घोड़दौड़ के योग में सही विकल्प क्या है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, घुड़दौड़। जहां एक ही शब्द के दो भिन्न अर्थ हो वहां कौन सा अलंकार होता है?
तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी यमक। सद्भाव में कौन सा उपसर्ग है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी सद। मुख चंद्रमा के समान सुंदर है वाक्य में कौन सा अलंकार है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए उपमा अलंकार। सहज पके सो मीठा हुए का सही विकल्प है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी धैर्य से लाभ प्राप्त हो। कांटे और कलियां प्रतीक है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी जीवन में मिलने वाले दुख सुख के। रामचरित मानस सर्वश्रेष्ठ। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए महाकाव्य। पद्मावत महाकाव्य की भाषा है। तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी अवधि। यथावत का सही विकल्प क्या है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए ज्यों का त्यों। अब हम बात करते हैं जनरल नॉलेज पोर्शन की। तो देखिए मिंजर का मेला कहाँ होता है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी चंबा। संसार चंद कहाँ का राजा था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C Kangra. Deodhar trophy किस खेल से संबंधित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी क्रिकेट। ऊना जिला की पहाड़ियों का क्या नाम है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी शिवालिक। रावी नदी कहाँ से निकलती है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी बड़ा भंगाल। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा नगर का प्राचीन नाम क्या था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी त्रिगर्त। हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए सतलुज। हिमाचल प्रदेश के पूर्व में कौन सा सीमावर्ती राष्ट्र है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए नेपाल। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। प्रदेश की झीलों में कौन सी झील ब्यास नदी पर बनाई गई है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए पोंग झील। क्षेत्रफल की दृष्टि से हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए लाहौल स्पीति। हिमाचल प्रदेश का प्रथम राज्यपाल कौन था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए एस चक्रवर्ती। तीसरी बौद्ध सभा कहाँ बुलाई गई थी? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी पाटलिपुत्र। कांगड़ा के शासक जयचंद को किस मुगल बादशाह ने कैद कर लिया था? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी अकबर।
मोहम्मद बिन तुगलक ने कांगड़ा दुर्ग को कब जीता? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी तेरह सौ सैंतीस ईस्वी के दौरान। भारत के किस राज्य ने सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था को अपनाया था? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी राजस्थान। भारत में रेल सेवा कब आरंभ हुई? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी अठारह सौ तिरपन ईस्वी के दौरान। प्रसिद्ध नलवाड़ी मेला प्रदेश में किस स्थान पर लगता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए बिलासपुर। जय हिंद का नारा किसने दिया? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी सुभाष चंद्र बोस। भारतीय संविधान कब लागू हुआ? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है 25 जनवरी 1950 को। चायल क्रिकेट स्टेडियम हिमाचल प्रदेश के किस जिले में है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी सोलन। राज्य सरकार का प्रथम समाचार पत्र कौन सा था? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए गिरिराज। धामी गोलीकांड किस वर्ष हुआ था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी के दौरान। पानीपत की पहली लड़ाई कब लड़ी गई? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए 1526 ईस्वी के दौरान। हिमाचल प्रदेश पुलिस प्रशिक्षण केंद्र कहाँ है? तो देखिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी डरो। तो देखिए ये थी पूरी जानकारी Hp constable और PATWARI के लिए मॉक टेस्ट की। यदि आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। इस चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही वीडियो का फ़ायदा उठाने के लिए। आज के वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।